चर्चा। सबसे पहले तो हमारे तमाम मेहमानों का अभिनंदन है, तमाम व्यूअर्स का अभिनंदन है। मेरे साथ आज जुड़ रहे हैं खास तौर पर डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी, भारतीय जनता पार्टी के लोकप्रिय प्रवक्ता हैं, सांसद हैं, आपका अभिनंदन है। और इस साल जो स्पोक्स पर्सन की रेटिंग आई उसमें नंबर एक पर भी आए, तो उनका जोरदार स्वागत है एक बार फिर से। मेरे साथ स्वामी दीपांकर हैं, आध्यात्मिक गुरु हैं, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ रितेश्वर जी महाराज हैं, सदगुरु, आपका भी अभिनंदन है, जोरदार तालियों से स्वागत करिए। मेरे साथ अंसार रजा है, चेयरमैन गरीब नवाज फाउंडेशन के, बड़े लंबे अरसे बाद हमारी स्टूडियोज में दिख रहे हैं, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ मौलाना साजिद रशीदी हैं, उनका अभिनंदन है, आपका अभिनंदन है। मेरे साथ शदाब चौहान है, नेता पीस पार्टी के, उनका अभिनंदन है। तो आप तमाम लोगों का एक बार फिर स्वागत है। साल 2023 सनातन आस्था के लिए मैं शुरुआत आपसे करता हूं रितेश्वर जी महाराज। सनातन आस्था के लिए बड़ा साल होगा। बड़ा साल इसलिए होगा कि कहा जाता है लीगली 50 साल का इंतजार रामलला के मंदिर के लिए करना पड़ा और वैसे 500 साल का इंतजार करना पड़ा। क्या कहना चाहते
आपने बहुत दिव्य और भव्य कार्यक्रम रखा है जो पूरे सनातन धर्मावलंबी, मतावलंबी पूरे विश्व में जो हैं, इससे वो प्रसन्न होंगे। और पिछले साल आपने कहा कि सबसे सुपरहिट था, ये इस साल भी होगा, क्योंकि आपने एक ऐसा सवाल उठाया है। देखिए, 2023 आ रही है, लेकिन 2022, 2014 से जो कुछ इस देश में होता आया है, कभी भी कोई सत्य बात कहने में किसी को गुरेज नहीं होनी चाहिए। यद्यपि आपको लोग दलाल कह देंगे, आपको सत्ता के दलाल कह देंगे, किसी पार्टी से जोड़ देंगे, मेरा ये कहना है, जो राष्ट्रीयता, सनातन धर्म, सनातन मत और भारत के विकास के लिए काम करे, सबके हित के लिए काम करे, उसके पक्ष में खड़ा होने में अगर कोई दलाल कहता है तो सौ बार दलाल कहलाने में भी हमें कोई गुरेज नहीं होना चाहिए। और मैं मानता हूं कि भारत देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और मैं जिस प्रदेश से आता हूं, आपने भी नाम लिया मथुरा, मैं अयोध्या में भी और हमारी kashi में भी, मैं सब जगह गया, पर अब तो हमारे कृष्ण लला का समय आया है, मैं तो वहीं का हूं। और ये सुंदर समय आया है। एक साधारण सी बात है, देखिए तीन चीजें हैं, अयोध्या, मथुरा, kashi, इतने पे तो बात हो रही थी। वेटिकन सिटी में कोई क्या जाके मंदिर की बात कर सकता है? कोई मक्का मदीना में जाकर के किसी मंदिर की बात कर रहा है? ये स्थान, तीन स्थान हिंदुओं के लिए, सनातन धर्मावलंबियों के लिए आत्मा की तरह है, प्राण की तरह है।
हैं? रामलला का मंदिर बहुत भव्य और दिव्य बनने जा रहा है, kashi और मथुरा की बात हो रही है, लेकिन इसी बीच सियासतदानों को भी लगने लग गया है कि बिना हिंदुत्व के अब काम नहीं चल सकता। किसी को वासुदेव कृष्ण सपने में आते हैं तो कोई तो खुद बन जाता है। क्या आपको लगता है कि सियासत के लिए भी सनातनी युग है ये?
आप एक बात बताइए अमित जी, अगर अखिलेश यादव के सपने में कृष्ण जी आते हैं तो इसमें बुरा क्या है?
किसी ने बुरा कहा नहीं है।
तो फिर उस पर एतराज़ करने की तो कोई बात नहीं है। भाई खाली मोदी जी के ही सपने में भगवान राम आ सकते हैं क्या? और किसी पे हक नहीं है। दूसरा, जहां तक सवाल आपने एक बात कही है कि हिंदुओं की ज़रूरत है, देखिए हिंदुस्तान में तकरीबन 100 करोड़ हिंदू भाई हमारे रहते हैं, उनके बगैर हम नहीं चल सकते। जो लोग ये कल्पना करते हैं कि हम हिंदुओं को छोड़ करके सत्ता में आ जाएंगे, ये बहुत बड़ी गलतफहमी में हो। हिंदुस्तान सबसे मिलकर के बनेगा, सरकारें सबसे मिलकर के बनेंगी।
जी।
ये अलग बात है कि bjp कहती है कि मुझे वोट नहीं चाहिए, लेकिन वोट चाहिए होता है। कहती जरूर है कि मुझे मुसलमानों को वोट नहीं चाहिए, जैसे इनके प्रवेश वर्मा कहते हैं मुझे मुसलमानों को वोट नहीं चाहिए, लेकिन मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। अब बड़े मोदी जी हैं या प्रवेश वर्मा, ये तो सुधांशु त्रिवेदी जी बताएंगे, लेकिन हिंदुस्तान की कल्पना बगैर हिंदू मुसलमान सिख ईसाई के नहीं की जा सकती।
काउंटर पॉइंट ये है अंसार रजा, क्योंकि ये साल का आखिरी संवाद है आपके साथ और 2023 का आगाज है। मैं बड़ा बड़ा सीधा सवाल पूछ रहा हूं। एक युग था जिसमें कहा जाता था कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उन पर पहला हक अकलियतों का है और स्पेसिफिकली कहा गया मुसलमानों का है। वहां से यहां तक, वहां अब AK antony कहते हैं कि हिंदुओं के बिना, तिलकधारियों के बिना अब कोई सरकार बनानी नामुमकिन होती जा रही है।
चाहे तिलकधारियों की बात करें आप, चाहे टोपी वालों की बात करें आप, ये सिर्फ सियासत की चीज़ें हैं। आज स्वामी दीपांकर जी महाराज बैठे हैं या महाराज जी बैठे हैं या सुधांशु त्रिवेदी जी बैठे, हम लोगों में तो कोई मतभेद नहीं, हम तो आसपास बैठे हुए हैं। लेकिन जब सियासत की बात आती है तब लोग हिंदू मुसलमान करते हैं। क्या ये लोग जो आपके दर्शक बैठे हैं, आपने मौलाना साजिद रशीदी साहब का नाम लिया, क्या इन लोगों ने ताली नहीं बजाई क्या इनके नाम पे? बजाई कि नहीं बजाई? तो इन्हें तो कोई बुराई।
मतलब आपको प्यार दिखाई दे रहा है, फिर तो rahul जी को समझाना चाहिए प्यार ही प्यार है भैया।
फिर rahul जी तो समझा रहे हैं, आप समझे तो, वो तो समझा ही रहे हैं कि प्यार ही प्यार बांट रहे हैं।
जी सुधांशु जी, सुधांशु त्रिवेदी जी जी,
एक मिनट, और जहां तक आपने salman khurshid की बात कही, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप तुलसीदास जी की जो चौपाई है, मुझ में राम तुझ में राम सब में राम समाया, हमें तो आप में भी राम दिखता है, तो उसमें क्या कीजिए, आप इतराज कीजिएगा।
ये राम दिख सकता है आपको किसी में, सबका डीएनए एक है, राम आपको किसी में भी दिख सकता है।
फिर क्या, हम तो आपकी बात कर रहे हैं ना,
एक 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 पॉइंट है, सब में राम दिख सकता है, लेकिन राम के बराबर कोई नहीं हो सकता।
बराबर कोई नहीं हो सकता।
तो salman khurshid तो राम के बराबर खड़ा करने की कोशिश की।
नहीं नहीं नहीं, बर, देखिए देखिए एक बात सुनिए, एक बात सुनिए, नहीं नहीं नहीं, देखिए मर्यादा प्रभु श्री राम के बराबर ना तो rahul gandhi हो सकते हैं और ना मोदी हो सकते।
मेरा तो सवाल है कि किसी और धर्म के ईस्ट के साथ करता तो पता नहीं क्या कुछ हो जाता, लेकिन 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 विषय वो नहीं है जी। मोदी को तो कंपेयर ही नहीं करा ना किसी ने, तो फिर जी जी ओके ओके सुधांशु त्रिवेदी जी जी सुधांशु त्रिवेदी।
अरे लोग तो भगवानों से भगवान कह रहे हैं उनको, उनको तो लोग भगवानों का भगवान कह रहे हैं।